मौट जहांसी बिधायक जवाहर राजपूत दोवारां राश्टिये खाद सुरक्षा मिसानी उजनां तरगा सरसट बीज केट बितरित की जहांसी जलागी तैसील मौट के कस्वा सम्थर में इस्तित राज किये बीज भंडर पर गरोठा बिधायक जवाहर राजपूत दोवा राश्टी एक हद सुरक्चा मिसान युजनान तरगा सरसद बीज के डिपतरन की गएं जिसमें किसानों के दौरां अभी बादन किया गया बहीं बिद्धायक ने कहा कि बातमान में देश के पिधान मंतरी एबा मुख मंतरी युगी सरकार दौरां किसानों के लिए कई उजना चलाएं जा रही हैं जिसका लाब सीधा किसानों को मिल रहा है जबकि 2017 के पहले की सरकार में युजनाय तो लागू हुई पर कागजों में ही बनकर रह गई बहीं बुंदिल खंड में सरकार दौरां हर घर नल हर घर जली युजना इतहत पानी से पीड़ित लोगों को लाब मिल लें जा रहा है और अभी कुछ गां इस युजना से बंचित हैं उनमें भी बहुत जल्द यह युजना पहुचाई जाएगी किशानों की समृद्धी और किशानों का उत्पादन कैसे बड़े हैं सरकार का नयंतर प्रया से और जी के तेर्ट आज मोट में संधर में वीज गुदाओं पर किशानों को छोटे-चोटे मिनिकेश दिये गए जिससे कम से कम किशान दलन और तिलन की पैदावार अपने खे कि बवस्त में भी किसानों के लिए और क्या-क्या नहीं हो जना इलाई यह आपने जना होगा जानकारी हो कि बास्तों में बुंदेल खंड के लिए यह सब सुभी प्रधानमंति जी और हम सब के बास्ताओं में महराज जी उत्तप्रदेश के एससी मुखवंत्री जी लगात प्रयास है कि बुंदेलगंड का कैसे चोंग की विकास हो अभी आपने देखा बुंदेलगंड के लिए बुंदेलगंड एक्सप्रेस डिफेंस कोरिडूर और उसके लिए नरंतर किसानों की चंता करते होगे प्राकरते खेती को पूरा प्रदेश के अंदर एक हब बनाना कि बास्तों में किशान अगर आज प्राकरते खेती करेगा तो ना क्योません कि चांदों की आम्दनी घट रही है इससे मलतर किषानों को लाग होने वाला है किषानों की जो लागत बढ़ रही है कि ना सकते धवाओं में रसैने कादों में। उसमें कमी आएगी और किसान की ला लगातार सरकार का प्रयास है कि किसानों के खेतों की रखवाली जो लगातार उन्हें चाहे जाड़ा हो बर्मी हो बर्साथ हमेशा के तो पर रहना पड़ता था लेकिन उसके लिए कि लगातार बनाकर लगातार सरकार उस पर काम कर रही है